चलिए स्टूडेंट, हम लोग Question no. 5 को सॉल्व करते हैं। देखिए Question no. 5 में क्या कहा जा रहा है, प्रश्न एक में दिए प्रत्येक समुच्चय युग्म का सर्वनिष्ठ समुच्चय ज्ञात कीजिए। तो स्टूडेंट हमें सर्वनिष्ठ समुच्चय ज्ञात करना है। प्रश्न एक में हमारे पास जो भी समुच्चय लिखे हुए थे हमने यहाँ पर राइट कर लिया है। चलिए हम लोग सर्वनिष्ठ निकालते हैं। तो स्टूडेंट जो हमारा सर्वनिष्ठ होता है, सर्वनिष्ठ को हम लोग कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। आप देख लीजिए, जैसे कि जो हमारा सर्वनिष्ठ होता है उसको हम लोग कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। आप जैसे हमारे पास कोई समुच्चय ए है, ठीक है, समझ लीजिए जैसे हमारे पास कोई समुच्चय ए है, समुच्चय ए में हमारे पास अवयव हैं 1 2 3 4 5, ठीक है। हमारे पास कोई समुच्चय बी है, समुच्चय बी में अवयव हमारे पास हैं तो 2 3 4 5 6। तो इस तरीके से हमारे पास समुच्चय बी हो गया। अब हमें अगर ए और बी का सर्वनिष्ठ निकालना है, ठीक है, तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, ए सर्वनिष्ठ बी। इसे हम लोग इंग्लिश में इंटरसेक्शन भी कहते हैं, ठीक है, इंटरसेक्शन कहते हैं, इंटरसेक्शन। इसे पढ़ेंगे ए सर्वनिष्ठ बी या फिर ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। चलिए अब ए इंटरसेक्शन बी यानी कि सर्वनिष्ठ समुच्चय निकालने के लिए क्या करेंगे, आप ऐसे ब्रैकेट बनाइए। देखिए जो भी समुच्चय ए में हमारे पास अवयव हैं, समुच्चय बी में भी हमारे पास अवयव हैं। अब ए जो ए सर्वनिष्ठ बी होगा, इसमें इस समुच्चय में कौन-कौन से अवयव रखे जाएंगे, तो आपको ध्यान से देखना है। जो अवयव समुच्चय ए में है, जो अवयव समुच्चय बी, देखिए जो ए में है और बी में भी है, उन्हीं अवयवों को हम लोग यहाँ पर रखते हैं। तो यहाँ पर देखिए 1 2 3 4 5, यहाँ पर 2 3 4 5 यानी कि 2 3 4 5 यहाँ पर भी है, 2 3 4 5 यहाँ पर भी है। 2 3 4 5 समुच्चय ए में है, 2 3 4 5 समुच्चय बी में है। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या हो जाएगा, 2 3 4 5। यही हमारा ए इंटरसेक्शन बी हो गया, ठीक है स्टूडेंट। तो इस तरीके से हम लोग सर्वनिष्ठ समुच्चय निकालते हैं। चलिए अब हम लोग Question पर चलते हैं और सर्वनिष्ठ निकालते हैं। तो हमारे पास देखिए समुच्चय x दिया गया है, समुच्चय y दिया गया है। तो समुच्चय x और y का सर्वनिष्ठ क्या हो जाएगा, लिखिए x intersection y is equal to क्या हो जाएगा, समुच्चय x में जो अवयव है समुच्चय y में जो अवयव यानी कि x और y में जो अवयव है उसी को यहाँ पर लिखेंगे। तो यहाँ पर 1 है, यहाँ पर भी 1 है और यहाँ पर 3 है, तो यहाँ पर भी 3 है। तो हमारे पास सर्वनिष्ठ क्या हो गया, x और y का 1 3, यही हमारा आंसर हो गया। चलिए अब लोग सेकंड नंबर में चलते हैं और देखते हैं सेकंड नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। हमें A इंटरसेक्शन बी निकालना है, ए और बी का सर्वनिष्ठ समुच्चय निकालना है। तो ए और बी का सर्वनिष्ठ समुच्चय क्या हो जाएगा, देखिए समुच्चय ए को ध्यान से देखिए, बी को ध्यान से देखिए, तो कौन-कौन से ऐसे अवयव हैं जो ए और बी दोनों में मौजूद हैं। तो यहाँ पर हमें दिख रहा है ए यहाँ पर है, ए यहाँ पर भी है, तो यहाँ पर आप ए लिख दीजिए। अब आगे देखिए क्या और कोई अवयव मिल रहा है, यहाँ पर ई है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर आई है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर ओ है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर यू है, यहाँ पर नहीं है। तो हमारा सर्वनिष्ठ क्या हो गया, ए हो गया, ठीक है। भाई समुच्चय ए और बी का सर्वनिष्ठ क्या आ गया, ए आ गया, तो यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अब आप लोग इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो हमारा समुच्चय लिखा गया है, ए समुच्चय निर्माण विधि में लिखा गया है, समुच्चय बी ए बी समुच्चय निर्माण विधि में लिखा गया है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसको रोस्टर फॉर्म में लिख लेते हैं। ए को आप रोस्टर फॉर्म में लिखिए, देखिए एक्स सच that x एक प्राकृत संख्या और तीन का गुणज है। तीन का गुणज क्या क्या हो जाएगा लिखिए, तीन छः नौ बारह पंद्रह, ए हमारे क्या हो जाएंगे, तीन के गुणज हो जाएंगे। चलिए बी को रोस्टर फॉर्म में लिखिए, एक्स सच that x संख्या छः से कम एक प्राकृत संख्या है, से संख्या छः से कम, तो छः से कम वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, ठीक है। चलिए अब इनका आप सर्वनिष्ठ समुच्चय निकालिए, तो ए सर्वनिष्ठ बी क्या हो जाएगा। अब इसमें हमारे वही अवयव आएंगे जो ए और बी दोनों में है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर थ्री है, तो यहाँ पर भी थ्री है, ठीक है। और देखिए क्या और कोई अवयव आपको मिल रहा है, ध्यान से देख लीजिए, one two three four five, क्या यहाँ पर कहीं है नहीं है, केवल और केवल थ्री है। तो ए इंटरसेक्शन बी हमारे पास क्या आ गया, समुच्चय थ्री। ए इंटरसेक्शन बी हमारे पास यही आ गया। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग इस चौथे नंबर को ध्यान से देखिए, इसमें हमारा जो समुच्चय ए है, समुच्चय बी है, ए समुच्चय निर्माण विधि रूप में लिखा गया है। तो सबसे पहले हमारा काम होगा इसको रोस्टर फॉर्म में चेंज करना। तो चलिए हम लोग रोस्टर फॉर्म में लिख लेते हैं। एक्स सच that x एक प्राकृत संख्या है और जो एक्स का मान है बड़ा है एक से और छोटा या बराबर है छः के, ठीक है। तो एक से बड़ा क्या होगा, दो होगा, तीन भी एक से बड़ा है, चार भी एक से बड़ा है, पाँच भी एक से बड़ा है। एक्स का मान छः के बराबर है और छः से छोटा है, ठीक है। तो छः भी यहाँ पर आ जाएगा, लिख लीजिए। चलिए बी की बात कर लेते हैं। बी में देखिए एक्स सच that x एक प्राकृत संख्या है और एक्स का जो मान है बड़ा है छः से, एक्स का मान बड़ा है छः से और छोटा है दस से। छः से बड़ा क्या हो जाएगा, सात, आठ, नौ और दस से छोटा, तो नौ क्या है, दस से छोटा है, तो हमारे अवयव हो गए। चलिए ए इंटरसेक्शन बी यानी कि ए सर्वनिष्ठ बी क्या हो जाएगा। अब आप लोग ध्यान से देखिए, क्या समुच्चय ए और बी में कोई अवयव आपको कॉमन मिल रहा है, कोई अवयव ऐसा मिल रहा है जो दोनों में है। यहाँ पर two three four five six seven eight nine, तो हमें कोई अवयव ऐसा नहीं मिल रहा है जो दोनों में उभयनिष्ठ हो। तो ए इंटरसेक्शन बी हमारे पास क्या आएगा, एक रिक्त समुच्चय आएगा, ठीक है, यही हमारा आंसर हो गया। और जो रिक्त समुच्चय होता है उसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं या फिर इसको आप ऐसे फाइव ही लिख सकते हैं, ठीक। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट अब आप लोग इस पांचवें नंबर को ध्यान से देखिए। चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। हमारे पास समुच्चय ए दिया गया है वन टू थ्री, समुच्चय बी हमारा क्या है, फाइव है, यानी कि एक रिक्त समुच्चय है। हमें क्या निकालना है, ए सर्वनिष्ठ बी कहिए या फिर इसे आप ए इंटरसेक्शन बी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ पर वन टू थ्री है, क्या समुच्चय ए और बी में कोई भी अवयव आपको उभयनिष्ठ मिल रहा है? क्या कोई अवयव आपको ऐसा मिल रहा है जो ए में भी है बी में भी है? तो ऐसा नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर जो हमारा ए इंटरसेक्शन बी है वो क्या होगा, एक रिक्त समुच्चय होगा। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से ये जो हमारा Question no 5 था, Question no 5 के हमने सभी सवालों को सॉल्व कर लिया है। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.